हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में हम लोग Angular projectile motion को स्टडी करेंगे। Angular projectile motion का मतलब, जैसा कि हमने पहले भी वीडियोस में पढ़ा है, क्या होता है Angular projectile motion का मतलब कि जब एक पार्टिकल, प्रोजेक्टाइल का मतलब ग्रेविटी की प्रेजेंस में मूव कर रहा हो, लेकिन उसकी जो इनिशियल स्पीड है हमने एक एंगल पर दी हो, तो हम बोलेंगे कैसा मोशन हो रहा है, Angular projectile motion हो रहा है। ओके, इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं? इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे एक क्रिकेटर है, वो जब एक बैट्समैन एक बॉल को हिट करता है तो जिस टाइप का मोशन वो हवा के अंदर फॉलो कर रही है वो एक Angular projectile motion है। ओके, जब आप अपने फ्रेंड की तरफ एक बॉल को कैच करा रहे होते हो तब वो कैसा मोशन होता है, इस तरह का होता है ना, Angular projectile motion होता है। ओके, तो जितने भी गेम्स होते हैं, कई तरह के गेम्स होते हैं, जैसे फुटबॉल के अंदर भी इस तरह के मोशन हमें देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो आप देखोगे कि यूजुअली क्या रहता है कि जैसे ही जो है बैट्समैन उस बॉल को हिट करता है उसी टाइम पे आप जो है आपकी टीवी स्क्रीन के ऊपर लिखा आ जाता है कि देखो ये जो सिक्स है ये जो है 95 मीटर का है, 98 मीटर का है। तो just by looking at the initial speed और एंगल वो लोग बता देते हैं कि कितनी दूरी तक जाने वाला है, उसकी रेंज बता देते हैं। ओके, ये कितना ऊंचा सिक्स है, ये उसकी मैक्सिमम हाइट भी बताई जा सकती है उससे। तो अभी इस पार्ट में हम लोग यही समझेंगे कि किस तरह से by only looking at the speed of the ball and at the angle of projection हम लोग बता सकते हैं कि उसकी जो क्या रहेगी, उसकी रेंज कितनी हो जाएगी, हॉरिजॉन्टल रेंज, वो कितनी दूरी तक जाएगा वो सिक्स, क्या वो सिक्स में सिक्स होने वाला है या फिर जो है किसी फील्डर के हाथ में जाने वाली है बॉल, या फिर वो कितनी हाइट पे जाने वाली है। ओके, तो इस तरह से हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको। ओके, तो सबसे पहली बात तो Angular projectile motion कैसा मोशन है, it is a two dimensional motion. और टू डायमेंशनल मोशन के बारे में आपको हमने फैक्ट बताया क्या कि every two dimensional motion can be broken down into two one dimensional motions, के हर एक टू डी मोशन को आप लोग दो वन डी मोशंस के अंदर ब्रेक कर सकते हैं। तो इसके अंदर देखते हैं कि कैसे इस टू डी मोशन को हमें टू वन डी मोशंस में ब्रेक करना है। एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में हम इसे ब्रेक करेंगे। तो ये है हमारी एक्स एक्सिस और ये है हमारी वाई एक्सिस बच्चों। ओके, तो इनिशियल वेलोसिटी आप जैसा कि देख सकते हैं, ये हमने इन, इस साइड पे जो है मान लो कि जैसे बैट्समैन ने हिट करा तो you speed से ऊपर की तरफ बॉल आपकी जा रही है at an angle of theta. Okay, तो अब इसको क्या करते हैं, दोनों एक्स और वाई एक्सिस के मोशन में हम लोग डिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात, हम्म, तो फॉर एक्स एक्सिस सबसे पहले हम देखो निकालना क्या क्या है इसके अंदर। एक तो इक्वेशन ऑफ मोशन हम लोग निकालना चाहेंगे इसके अंदर कि क्या इक्वेशन ऑफ मोशन रहेगी। दूसरा टाइम ऑफ फ्लाइट, कितनी देर तक बॉडी जो है या फिर बॉल जो है हवा के अंदर है। तीसरा मैक्सिमम हाइट, कितनी ज़्यादा हाइट तक पहुंच रही है वो। चौथा हॉरिजॉन्टल रेंज, कितनी उसकी रेंज रहने वाली है। और तीसरा वेलोसिटी एट एनी टाइम, के यहाँ पर जब वो है तब उस टाइम पे उसकी वेलोसिटी क्या है, जब इस पॉइंट पर है तब उसकी वेलोसिटी कुछ और रहने वाली है, यहाँ पर है तब उसकी वेलोसिटी कुछ और रहने वाली है। तो अलग-अलग पॉइंट्स पे उसकी वेलोसिटी अलग-अलग होने वाली है। तो क्या at any instant of time उसकी वेलोसिटी रहेगी, तो ये सब चीज़ें हम लोग इस पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं इक्वेशन ऑफ मोशन के ऊपर बच्चों, उसके बाद हम टाइम ऑफ फ्लाइट डिस्कस करेंगे, फिर धीरे धीरे और सारी चीज़ें। हम्म, तो सबसे पहले इक्वेशन ऑफ मोशन को डिस्कस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस टू डी मोशन को टू वन डी मोशन में डिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले एक्स एक्सिस के बारे में लिखते हैं और इस साइड पे हम लोग वाई एक्सिस के मोशन के बारे में लिखते हैं। ओके बच्चों, तो यदि मैं एक्स एक्सिस की बात करूं तो मेरे पास इनिशियल वेलोसिटी क्या है बच्चों, देखो देखो ये u स्पीड थी, इसका एक कंपोनेंट एक्स एक्सिस में रहेगा, एक कंपोनेंट वाई एक्सिस में रहेगा। तो मैं बात करूं कि अगर एक्स एक्सिस के मोशन की बात करूं तो u x is equal to u cos theta, जिस भी एंगल के साथ में वेक्टर होता है उसके साथ में कॉस थीटा कंपोनेंट आता है, उसके परपेंडिकुलर वाला यानी कि यू वाई जो हो जाता है वो you sine theta हो जाएगा, उसके साथ में साइन थीटा कंपोनेंट आता है। तो इसके अंदर अगर मैं वेलोसिटीज लिखना चाहूँ तो u x is equal to u cos theta हो जाएगा बच्चों, u y is equal to u sine theta हो जाएगा बच्चों। ओके, अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करूं तो क्या एक्स एक्सिस में कोई फोर्स लग रहा है उसके ऊपर? देखो जितना भी फोर्स लग रहा होगा ग्रेविटी की वजह से तो नीचे ही फोर्स लगता है ना, तो एक्स एक्सिस में तो देयर इज नो फोर्स, और अगर फोर्स नहीं तो एक्सेलरेशन नहीं, F is equal to mass into acceleration, तो A x is equal to zero हो गया बच्चों। अब वाई एक्सिस की अगर मैं बात करूं तो A y is equal to minus g यानी कि minus nine point eight metre per second का स्क्वायर। तो आई होप यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से ये क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे स्मॉल जी की वैल्यू क्या है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब हम क्या करते हैं, इक्वेशंस ऑफ मोशन हमारे पास है, उनमें पुट करते हैं वैल्यूज को और अपना सिंपल से लॉजिक को यूज करते हैं आगे की तरफ। ओके, तो जैसा कि हमें पता है कि एक, एक इक्वेशन होती है s is equal to U T plus half A T square. इसी इक्वेशन को मैं क्या करने वाला हूं, एक्स एक्सिस के लिए लिखने वाला हूं। तो x is equal to U X T plus half A X T का स्क्वायर। ओके, अब इसको सोल्व करते हैं हम लोग, क्या हो जाएगा, x is equal to U X की जगह क्या लिखूंगा मैं बच्चों, u cos theta times t plus half zero into t का स्क्वायर, यानी कि केवल जीरो आ गया बच्चों यहाँ पे। तो therefore x is equal to u cos theta multiply by t. Okay, तो अब अगर मुझसे कोई पूछे कि सर टाइम अगर मुझे निकालना है तो कैसे निकालूंगा, t is equal to x divided by u cos theta आ गया। This is going to be my equation number one जब मैं इक्वेशन ऑफ मोशन को निकाल रहा हूं। ओके, अब इसी सिमिलर इक्वेशन को हम लोग लिखते हैं वाई एक्सिस के लिए। वाई एक्सिस के लिए s is equal to U T plus half A T square लिखो, सबसे पहले क्या आएगा, तो for y axis motion s की जगह आपने लिख दिया y is equal to U Y T plus half A Y T का स्क्वायर। अब इसके अंदर हम लोग वैल्यूज को पुट करते हैं और समझते हैं इसके अंदर क्या-क्या और मॉडिफिकेशन किए जा सकते हैं। Y is equal to U Y की जगह आपने पुट कर दिया u Sine theta into t plus half a y की जगह हमने पुट कर दी value minus g into t का स्क्वायर। ओके बच्चों, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको और सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग putting equation one into this equation number two, putting one in two, आप यहाँ से टी की वैल्यू उठाइए और इसमें पुट कर दीजिए। तो y is equal to, अब मैंने यहाँ पे लिख लीजिएगा because I have lack of, uh, some lack of space, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए, सबसे पहले लिखिएगा पुटिंग वन इन टू, उसके बाद आप लिखिए यहाँ पे u sine theta into t की जगह हमने पुट करा x divided by u cos of theta plus, या फिर माइनस बाहर आ गया तो minus g by two into t की जगह x divided by u cos theta का होल स्क्वायर। तो ये आपके सामने बहुत ही सिंपल सी एक इक्वेशन आ चुकी है, आप इसको सिंप्लीफाई करें तो u से u cancel हो गया यहाँ पे आपका, and x sine theta by cos theta is tangent theta. तो इसको सिंप्लीफाई करके अगर मैं लिखना चाहूँ तो यहाँ पे हम लिखते हैं y is equal to क्या आ गया हमारे पास, x tangent theta minus g by two x square by u square cos square theta. तो this is the equation of motion of a projectile, okay, that is angular projectile. तो इससे हमें क्या मिल रहा है, सबसे पहले इसको ध्यान से देखिए बच्चों। तो यहाँ पे y है लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड पे जो मैक्सिमम पावर है वो x का स्क्वायर है। तो ये कैसी इक्वेशन आ गई बच्चों, y is equal to a x square plus b x, कुछ इस तरह की इक्वेशन। ये आप, ये पूरा की पूरी क्वांटिटी जो है आपने इसको a बोल दिया, इस क्वांटिटी को आपने b बोल दिया। तो a x square plus b x, a की वैल्यू आप लोग नेगेटिव भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो that's all not a problem in that. तो ये कैसा, this is an equation of again what, parabola, this is an equation of parabola बच्चों। तो क्या कैसा बन रहा है, पैराबोला ही बन रहा है। ओके, कैसा पैराबोला है, डाउनवर्ड पैराबोला है। क्यों? क्योंकि there is a negative sign in this. Okay, ये कैसा है, y is equal to minus k x square, तो कैसा बनता है, डाउनवर्ड पैराबोला बनता है। ओके बच्चों, तो ये हमारे पास पहला हमारा पार्ट था डेरिवेशन का, जिसमें हमने क्या करा, इसका इक्वेशन ऑफ मोशन को निकाला। तो इसके अंदर अब लोग क्या कर सकते हैं, अब आपको जो है कभी-कभी ये बोला जाएगा कि जैसे आपके पास ये कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं जीरो जीरो, ओके, तो आपसे पूछा जाएगा कि if I project this ball with an initial speed of 10 metre per second at an angle of 30 degree. तो आपके पास u की वैल्यू आ गई इक्वेशन में पुट करने के लिए, थीटा की वैल्यू आ गई। Okay, then what will be the position of the ball in the y axis, जब मैं उसको x axis में बोल रहा हूं कि वो 5 मीटर पे, जब when x is equal to 5 at that point what is the value of y, तो आप कैसे निकालेंगे, इसके अंदर u की वैल्यू पुट करें 10, थीटा की वैल्यू पुट कर दीजिए आप, depending on the question, let से 30 डिग्री है यहाँ पे तो आपने पुट कर दिया, x की वैल्यू आपको दी गई है 5 भी पूछ सकते हैं, 7 पे पूछ सकते हैं, 9 पे पूछ सकते हैं, आप वैल्यूज को पुट करें आपके पास आंसर आ जाएगा। तो इस इक्वेशन को आप सिंपली यूज कर सकते हैं to find out the different different, uh, coordinates of this motion. Motion के टाइम पे उसके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या रहेंगे तो आप वो पता लगा सकते हैं इस इक्वेशन की हेल्प से। ओके बच्चों, तो, अ, अब बढ़ते हैं अपने सेकंड पार्ट की तरफ जिसके अंदर हमें निकालना है इसका टाइम ऑफ फ्लाइट। तो देखते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट कैसे निकाल सकते हैं हम using the same kind of equations. तो अभी के लिए मैं इसको रब करने वाला हूं ताकि फिर से स्टार्टिंग से हम इस डेरिवेशन को कंसिडर कर सकें। हम्म, तो यहाँ तक हमारे पास जो है सारा सब चीज़ें सेम रहने वाली हैं। ओके, अब टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है मुझे। टाइम ऑफ फ्लाइट का मतलब कि ये यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ तक आने में मुझे कितना टाइम लगने वाला है, जितनी देर तक मेरे, मेरी जो बॉल है वो हवा के अंदर है, वो टाइम निकालना चाहता हूँ बच्चों। ओके, तो, अ, this is a very simple fact के देखो इस ए पॉइंट से अगर मुझे सी पॉइंट तक जाना है, देखो तो मान लेते हैं कि इसके अंदर कैपिटल टी टाइम लग रहा है मेरा, इसको मैं टाइम ऑफ फ्लाइट बोल देता हूँ कैपिटल टी को। तो ए से बी तक पहुंचने में जितना टाइम लगेगा उतना ही टाइम बी से सी तक पहुंचने में भी लगना चाहिए। ओके, तो let us assume कि यहाँ ए से बी तक पहुंचने में उसको टी सेकंड लगते हैं, तो बी से सी तक पहुंचने में भी उसको टी सेकंड ही लगेंगे। तो therefore time of flight T, अब हम टाइम ऑफ फ्लाइट की कैलकुलेशन कर रहे हैं। Time of flight T must be equal to 2 times small t. Okay बच्चों, time of flight T is equal to 2 times small t के ए से बी तक पहुंचने में उसको मुझे टाइम कितना लगेगा ये निकाल लूं मैं, उसका डबल कर दूंगा तो टाइम ऑफ फ्लाइट मिल जाएगा मुझे। दैट्स ऑल, वेरी सिंपली। तो अब निकालते हैं टाइम, ये स्मॉल टी कैसे निकालना है, बहुत ईजी है कि अगर मैं वाई एक्सिस की बात करूं तो उसके पास इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, you sine theta. बी तक पहुंचते पहुंचते आप देखो ध्यान से क्या हो रहा है बच्चों, देखते जाना, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं अभी आपको कि इस पॉइंट पे इसके दो कंपोनेंट हैं, U x, U cos theta and U sine theta. थोड़ी देर के बाद जब मैं यहां पर पहुंचता हूं इसके कंपोनेंट ये हो गए। ओके, यहां तक पहुंच रहा हूं, इसके कुछ और कंपोनेंट हो गए, जैसे लेट अस से एक ये हो गया, एक ये हो गया। इस पॉइंट तक आते आते इस देखो जैसे जैसे मैं ऊपर जाता जा रहा हूं इसका जो y कंपोनेंट है वो धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है, आप ध्यान से देखो तो। ओके, इस पॉइंट तक आते आते जितना भी y कंपोनेंट है वो डिक्रीज हो गया। क्यों? क्योंकि जो है वाई एक्सिस की स्पीड कम क्यों होती जा रही है? क्योंकि नीचे की डायरेक्शन में उसके ऊपर एक एक्सेलरेशन या फिर डिसेलरेशन लग रहा है जो उसकी स्पीड को घटाता जा रहा है। अब पहले स्पीड ज़्यादा थी यू वाई, ऊपर पहुंचे थोड़ा सा कम हो गई, और ऊपर पहुंचे और कम हो गई, यहां तक आते आते जीरो हो गई। तो यानी कि at the top most point B, okay, at the top most point B, at point B velocity in the y direction must be equal to zero. तभी तो वो टॉप मोस्ट पॉइंट है ना। टॉप मोस्ट पॉइंट का मतलब जहां तक मैक्सिमम वो जा सकता है, मैक्सिमम पॉइंट का मतलब जहां पर वो जाके उसकी स्पीड जीरो हो गई, उसके बाद अब वो नीचे आएगा। ओके, तो this is the maximum point at point B, V Y is equal to zero. अब मेरे पास सिंपल इक्वेशन है v is equal to U plus A T, इसको मैंने वाई एक्सिस के मोशन के लिए लिखा है, v is equal to U plus A T. अब वैल्यूज को पुट करें, आपके पास बहुत ही इजीली आपका आंसर आने वाला है। तो v y is equal to zero is equal to U Y की वैल्यू आपने पुट कर दी u sine theta minus g times T. अब जी टी को आप इस तरफ ले गए, g into T is equal to U sine theta, small T is equal to U sine theta by g. तो this is the time in reaching from A to B. Total time क्या है, ए से बी नहीं निकालना, ए से सी निकालना है मुझे, तो इट विल बी डबल। तो time of flight T is equal to two times small T which is equal to two U sine theta divided by g. तो बहुत ही सिंपल और अच्छे तरीके से आपने ये फॉर्मूला निकाल लिया है बच्चों। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने में। ओके, तो ये थी आपकी दूसरी डेरिवेशन जिसमें आपने टाइम ऑफ फ्लाइट निकाला। ओके, अब थर्ड पार्ट में आपसे पूछ रहा हूं मैं कि what is the maximum height, कितनी ज़्यादा हाइट तक जाने वाली है मेरी जो बॉल है। ओके, तो आपको बोलेंगे कि भाई इनिशियल वेलोसिटी आपको हमने दे दी कि सर 30 की स्पीड से जो है तेंदुलकर ने सिक्स मारा है at at an angle 30 degree. अब बताओ ये कितनी हाइट तक जाने वाली है ये बॉल जो है, तो कैसे निकालेंगे आप लोग मैक्सिमम हाइट को। तो इसके लिए भी आपके पास बड़ी सिंपल सी डेरिवेशन है जिसको यूज़ करके आप लोग निकाल सकते हैं। जैसे अब देखना, तो आ, इसको मैं रब कर देता हूँ यहाँ से। अब हम्म हम्म तो अभी हमें क्या निकालना है, मैक्सिमम हाइट एच। ओके, तो कैसे निकाल सकते हैं हम लोग, हमारे पास फिर से बड़ी सिंपल सी एक इक्वेशन है कि ए से बी तक जाने वाले मोशन के लिए मेरे पास, अभी तो हमने यहाँ पर तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए ये निकाला था, अब इस बार इक्वेशन यूज कर लेते हैं v square minus U square is equal to two A S. Okay, v square minus u square equal to two A S. तो वी वाई का स्क्वायर माइनस यू वाई का square is equal to two times A Y into H, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट एच किस किस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है, it is the displacement in the Y direction, तो दिस इज योर एच। तो अब इसके अंदर वैल्यूज को पुट करें अपनी, तो zero minus u sine theta का whole square is equal to two times minus g times h, minus से माइनस हो गया खत्म, बचा क्या u square sine square theta by two g is equal to h. तो ये आ गई बच्चों आपके सामने बहुत ही सिंपल तरीके से इक्वेशन, जिसकी वजह से आपने जो है हाइट निकाल सकते हो। तेंदु आपसे कोई क्वेश्चन पूछे अब कि भाई तेंदुलकर ने जो है अगर 30 मीटर पर सेकंड से 30 डिग्री एंगल के ऊपर निकाल अगर बॉल को हिट किया है तो उसकी बॉल कितनी हाइट तक जाने वाली है, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, 30 वैल्यू पुट करेंगे, थीटा की वैल्यू 30 डिग्री पुट करेंगे और जी की वैल्यू आपको पता है नाइन पॉइंट एट होती है, आपने वैल्यू पुट करनी है और आपके पास पता लग जाएगा कि उसकी हाइट जो है उसकी बॉल की कितनी रहने वाली है। ओके, तो ये था आपके पास में क्या हमारा थर्ड पॉइंट जिसको हमने बोला मैक्सिमम हाइट। अब आते हैं अपने अगले पॉइंट पे जिसका नाम है हमारा रेंज के। अब उसने हाइट तक तो पहुंचा दिया काफी हाइट तक, लेकिन क्या उसकी बॉल इतनी अच्छी उसने हिट करी है कि वो सिक्स या फिर बाउंड्री लाइन को कंप्लीट पार कर सकती है, तो उसके लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा, रेंज निकालना पड़ेगा, जिसको देखते साथ ही जो है कमेंटेटर बोल देते हैं कि भाई जैसे जैसे ही बॉल हिट होती है कमेंट्री के अंदर उनके पास पहुंच जाता है ये रिजल्ट कि भाई बॉल सिक्स को पार करेगी या नहीं करेगी। ओके, तो देखते हैं कैसे वो इसी तरह की इक्वेशंस के अंदर अपने उनकी स्पीड और एंगल को पुट करते हैं और उनके पास एक ही सेकंड के अंदर आंसर आ, आंसर आ जाता है। तो देखते हैं कैसे। तो आ, सबसे पहले अभी हम क्या निकाल रहे हैं, ये था हमारे पास हाइट, अब निकालते हैं रेंज या फिर horizontal range. Okay, so horizontal range निकालने के लिए आपके पास ये टाइम था, टाइम ऑफ फ्लाइट की अगर मैं बात करूं तो वो क्या था, two u sine theta by g, sorry yes, two u sine theta by g, ये था आपका टाइम ऑफ फ्लाइट बच्चों। अब आप इसकी हेल्प से कैसे निकाल सकते हैं अपना हॉरिजॉन्टल रेंज। हॉरिजॉन्टल रेंज का मतलब क्या हुआ कि यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस क्या है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जितनी देर में ये यहां से यहां पहुंच रहा है उतने टाइम में उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा, यही तो बात है। ओके, तो डिस्टेंस ट्रेवल करने के लिए आपके पास सिंपल सी इक्वेशन है एक्सेलरेटेड मोशन में, S is equal to U T plus half A T square. Value को पुट करो अपना, और मतलब इतने टाइम में उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा, इतनी देर तक ये हवा में थी, इतनी देर में ये रेंज को कवर कर रही है अपनी। ओके, तो S यानी कि अगर मैं एक्स एक्सिस के मोशन की बात करूँ, क्योंकि रेंज किसमें है, एक्स एक्सिस में है, तो इस ध्यान रखना है डेरिवेशन के टाइम पे कि आपसे क्या चीज़ निकलवाई जा रही है। हॉरिजॉन्टल की बात कर रहा हूं मैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो है एक्स एक्सिस के लिए इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। हाइट की बात कर रहा हूं तो वाई एक्सिस के मोशन की बात कर रहा हूं, आपको वाई की इक्वेशंस लिखनी पड़ेंगी। तो डिपेंड करेगा आपसे पूछा क्या जा रहा है, उसमें आप लिखेंगे उसके हिसाब से इक्वेशन। तो हॉरिजॉन्टल मतलब एक्स एक्सिस की रेंज, तो x is equal to u x t plus half a x t का स्क्वायर। यहाँ पे स्मॉल टी क्या है, यहाँ पे टी क्या है, जितनी भी देर उसको लग रही है, सब चीज़ों की वैल्यू पुट करते हैं, देखते जाना अभी। तो x is equal to u x की वैल्यू कितनी हो गई बच्चों आपकी, ये रही u cos theta into time, कितनी देर तक वो बॉडी हवा में है, टाइम ऑफ फ्लाइट जितने टाइम के लिए, तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी two u sine theta by g plus half times a x की वैल्यू क्या है, देखो आप ही ने बताया मुझे कि इसकी वैल्यू जीरो होती है, तो यहाँ पे हमने जीरो पुट कर दिया। तो आपके पास रेंज इस, अब x को हम लोग बोल देते हैं रेंज यानी कि r, तो, अ, r is equal to, अ, देखो u square into two sine theta cos theta divided by g, r is equal to u square into two sine theta cos theta divided by g। अब two sine theta cos theta क्या होता है, आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, इसको हम लोग साइन टू थीटा ही बोल देते हैं। ओके, तो range is equal to u square into sine two theta divided by g. हम्म, तो आई होप ये पार्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे r is equal to u square into sine two theta by g. Okay, तो अब इस इक्वेशन में आपके सामने एक डिलेमा क्रिएट हो रहा है, एक अलग सी एक बात आपके सामने क्रिएट होएगी अभी, अभी आपको जो है समझ आएगी वो क्या कि साइन टू थीटा, ओके, क्या मतलब सेम रेंज के लिए देर आर टू एंगल्स। तो आप अगर आपने कभी ध्यान दिया हो ना, तो आपके पास ना दो एंगल्स होते हैं यूजुअली, जिसकी वजह, जिसकी मदद से जो आप सेम ही जगह पर बॉल को पहुंचा सकते हैं। मतलब क्या हुआ इस बात का कि जैसे मान लो मेरे पास एक ये पॉइंट है ए और ये दूसरा पॉइंट है सी। ए से सी तक पहुंचाने के लिए जो है मेरे पास मैं दो एंगल्स के ऊपर सेम स्पीड से बॉल को मार सकता हूं। मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लो, अ, सेम स्पीड you से मैंने एक एंगल पे मारा थीटा वन पे, ओके, तब ये बॉल कुछ इस तरह का मोशन शो करती है। सेम ही स्पीड से अगर मैंने एक और एंगल पे भी हिट कर सकता हूं कि ये बॉल जो है इस तरफ जाए, उस एंगल को हम बोल देते हैं लेट अस से थीटा टू। ओके, तो इनिशियली जिस एंगल से मैं हिट कर रहा था वो थीटा वन एंगल था और फाइनली जिस एंगल से हिट कर रहा था थीटा टू था। तो अगर मुझे इन थीटा वन और थीटा टू के बीच में रिलेशन निकालना है तो वो कैसे निकालना है, तो, अ, I guess आपको ये क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ होगा, तो एक बार ध्यान से सुनिए what is my question. My question is कि To find the same range what are the two angles of projection. Same range हासिल करने के लिए मुझे, सेम हॉरिजॉन्टल रेंज हासिल करने के लिए क्या मुझे कौन से दो एंगल्स के ऊपर मैं हिट कर सकता हूं जिनकी वजह से सेम ही रेंज आना चाहिए, वो इस फॉर्मूला से मुझे पता लगेगा। देखना भी कैसे। हम्म, तो, अम, बच्चों, let us assume कि, अ, इसको पहले रब कर लेते हैं, फिर हम लोग इस पार्ट पे बढ़ते हैं आगे। अ, सबसे पहले ये हमने रब कर दिया। जल्दी से इस डेरिवेशन को नोट डाउन जरूर कीजिएगा बच्चों, अदरवाइज आप लोग इसको भूल सकते हैं कैसे हुआ यह डेरिवेशन। तो, हम्म, हम्म, तो यस, ये है हमारे पास। तो मैं बात क्या कर रहा हूँ कि, अ, let us से कि ये हमारे पास ये रेंज का फॉर्मूला आया है U square into sine two theta by g. This is the formula for my horizontal range. अब मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, what are the two angles of projection जिसके लिए मुझे रेंज ये सेम मिल रही है। देखो ध्यान से, ये चाहे मैं ऐसे मारता हूं जब भी सेम ही जगह पर पहुंच रहा है, चाहे मैं नीचे से मारता हूं जब भी सेम जगह पर पहुंच रहा है। आप इसको एक बार ट्राई करके देखिएगा, अगर आप, अ, बॉल से खेलते हैं तो दो फ्रेंड्स आप साथ सामने खड़े हो जाएगा, तो आप अपनी लोकेशन को चेंज कीजिए बिना, आप लोग अलग-अलग एंगल्स पे थ्रो करके देखिएगा तो आपको ऐसे दो एंगल्स मिलेंगे जिसके लिए आप सेम ही लोकेशंस के लिए, सेम स्पीड्स के लिए जो है ए, एक बंदे के पास पहुंचा सकते हैं बॉल अपनी। ओके, तो अब देखते हैं वो कौन से दो एंगल्स हैं। Let these angles be theta one and theta two. मान लिया कि दो एंगल्स थीटा वन और थीटा टू हैं जिनके लिए रेंजेस मेरी सेम रहती हैं। ओके, तो, अ, R is equal to U square sine two theta one by g which is also equal to U square sine two theta two by g. Okay, तो you square से you square cancel हो गया, जी से जी कैंसिल हो गया, sine two theta one is equal to sine two theta two. तो एक समझदार व्यक्ति क्या करेंगे कुछ लोग कि इसको theta one is equal to theta two भी मान सकते हैं। लेकिन दूसरा तरीका क्या है कि कब एक एंगल दूसरे एंगल के equal, sine, sine of an angle A is equal to sine of angle B है, तो इसका मतलब ए और बी के बीच में क्या रिलेशन होना चाहिए। इफ जैसे अगर मैं आपको इसको अलग से लिखें हम लोग तो sine, if sine of angle A is equal to sine of angle B आ रहा है मेरा, तो what is the relation between A and B. क्या ऐसा लिख सकता हूं मैं, sine of A is equal to sine of 180 degree minus A लिख सकता हूं मैं। तो कि देखो कि अगर मैं sine A is equal to sine 180 degree minus A भी लिखा जा सकता है, तो which is equal to sine B. तो यही चीज हम लोग यहां पे करने वाले हैं कि sine two theta one is equal to sine 180 degree minus two theta one which is equal to sine two theta two. मैंने टू थीटा वन की जगह 180 डिग्री माइनस थीटा रख दिया यहाँ पे। ओके, तो, अ, अब, अ, 180 डिग्री यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, 2 से जो है, तो therefore 180 degree minus two theta one is equal to two times theta two. Two common ले आते हैं, 90 degree minus theta one times two is equal to two times theta two. Two से टू हो गया बच्चों आपका कैंसिल, तो therefore if theta one plus theta two is equal to 90 degree, this is the condition for this. Okay, कि अगर जो है theta one plus theta two 90 degree के इक्वल आ जाते हैं, मतलब क्या हुआ कि अगर मैं बात करूं कौन से दो एंगल्स के लिए जो है मेरा रेंज सेम आने वाला है सेम वेलोसिटीज ऑफ प्रोजेक्शन के लिए, तो एक तो 30 हो दूसरा 60 हो, यानी कि दोनों का सम 90 डिग्री आना चाहिए। तो एक 30 हो दूसरा 60 हो तो सेम ही जगह पर जाके गिरेगी मेरी बॉल। मतलब मैं 30 डिग्री पे बॉल को हिट करूं चाहे 60 डिग्री पे बॉल को हिट करूं, सेम ही जगह पे जाके बॉल को गिरने वाली है। ओके, चाहे 45, 45, 45 तो कॉमन हो गया ना, तो 45 के, के अराउंड आप इस तरह से ढूंढ सकते हैं। तो जैसे अगर मैं बात करूं कि 50, तो दूसरा एंगल कौन सा होगा, 50 plus 40 is equal to 90। तो यानी कि आप 40 पे हिट करो चाहे 50 पे हिट करो, दोनों की दोनों बॉल्स सेम ही जगह पे जाके गिरने वाली हैं। सिमिलरली मैंने यहाँ पे आपको दे दिया लेट अस से कि 42 डिग्री, तो दूसरा एंगल कौन सा होना चाहिए यहाँ पे, 90 माइनस 42 का मतलब कितना हो गया बच्चों, तो ये हो गया आपका, अ, 48, हाँ तो ये आ गया। तो यानी कि आप चाहे 42 पे हिट करो चाहे 48 पे हिट करो, ओके, तो देयरफॉर इन दोनों ही केसेस में वो बॉल सेम ही जगह पे जाके गिरने वाली है। ओके, इसको दूसरे तरीके से कैसे लिखा जा सकता है, मतलब एक तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं जैसे 90 minus theta one should be equal to theta two, एक तो ये कंडीशन हो गई। There is another way of writing the same thing. आप इस चीज़ को ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये क्या हो रहा है, 45 माइनस 5 डिग्री, 45 प्लस 5 डिग्री, 40 50, ठीक है। यहाँ पे देखो 45 माइनस 3 डिग्री, 45 प्लस 3 डिग्री, तो दीज टू एंगल्स जिनके लिए सेम एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपको मिलने, सेम रेंज मिलने वाली है, they are 45 minus theta and 45 plus theta. इन दोनों एंगल्स के लिए आपको सेम एंगल ऑफ प्रोजेक्शन मिलने वाले, मिलने वाले हैं। तो आप इनको ट्राई कीजिए अपने हिसाब से, तो आपको बहुत ही इजीली ये आपको निकलेंगे 45 माइनस थीटा एंड 45 प्लस थीटा। तो, अ, इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, these are very beautiful kind of concepts जिनकी वजह से जो है, अ, ये स्टडी जो है बहुत ही मज़ेदार हो जाती है कभी-कभी कि किस तरह से दो एंगल्स के लिए सेम ही जगह पर मेरी बॉल पहुँच सकती है। ओके, यदि मैं 45 पे भेज रहा हूँ तो 45 माइनस ज़ीरो एंड 45 प्लस ज़ीरो, तो उसके केस में this is the only angle जिसके केस में कोई दूसरे एंगल के इक्वल नहीं हो सकता मेरा सेम रेंज। ओके, तो 45 is the only angle. बाकी हर एक 90 डिग्री तक के लिए, हर एक एंगल के लिए कुछ ना कुछ ऐसा रहेगा ही रहेगा। चाहे मैं 30, चाहे मैं 10 की बात करूँ तो 10 डिग्री और 80 डिग्री। अब तुम बोलोगे कि सर 10 डिग्री और 80 डिग्री कैसे हो सकता है, तो इसको इमेजिन करो एक बार माइंड में, अगर हम बनाने की कोशिश करें इस चीज़ का हम लोग, let me try, तो आ, ये देखो, तो कुछ इस तरह से अगर मेरा मोशन है कि मैंने एक तो बिल्कुल छोटे से 10 डिग्री पे उसको हिट करा और दूसरा बिल्कुल अबव एंगल यानी कि 80 डिग्री पे हिट कर रहा हूँ, कुछ भी हो वो जाएगा, ये हो सकता है थोड़ा सा ऊपर जाए लेकिन एंड में वो बिल्कुल यहीं पर गिरने वाला है, 10 डिग्री और 80 डिग्री के केस में। ओके, तो this is what it means when I say this. तो 45 माइनस थीटा और 45 प्लस थीटा से भी समझ सकते हो, या फिर आप इसको थीटा और 90 माइनस थीटा के के तरीके से भी समझ सकते हो। तो I hope ये पार्ट आपको क्लियर हो गया होगा। एक पार्ट हमारा रह गया है, that is how to find out the velocities at any different point. तो फाइनल वेलोसिटी आपको निकालनी है यदि, तो वो निकालते हैं आप लोग। हम लोग एक projectile motion के केस में आ, देखते हैं कैसे निकालनी है फाइनल वेलोसिटी। बहुत ही ईजी रहने वाली है अगेन। तो ये देखो, आ, ये हमारे पास एक projectile motion हो रहा है, let us assume. तो at any instant of time ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, मैंने अलग अलग पॉइंट चूज़ कर लिए, सी, डी, इसको बोल दिया ई। ओके, अलग अलग पॉइंट्स पे उसकी स्पीड और या फिर वेलोसिटी अलग अलग रहने वाले। तो देखो कैसे, मान लो सबसे पहले उसकी स्पीड जो है यहाँ पर u थी। ओके, इसके दो कंपोनेंट थे, एक तो ये u cos theta and ये वाला हो गया u sin theta. अगर मैं इस पॉइंट की बात करता हूँ तो कुछ इस तरह से इसकी वेलोसिटी बनने वाली है। तो ये हो गया हमारा u sin theta, ये u cos theta है एंड ये u sin theta. आप देखोगे जैसे जैसे मैं ऊपर जा रहा हूँ वैसे वैसे देखो मेरा x component जो है वो तो सेम रह रहा है, पर y axis धीरे धीरे जो है पहले इतना था, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ, एक पॉइंट तक आते आते वो जो है डिक्रीज हो चुका है। फिर नीचे की तरफ मोशन की अगर मैं बात करता हूँ तो वो फिर से बढ़ने लगा है कुछ इस तरह से, x axis y axis. Again जब इस पॉइंट पर पहुँचते हैं हम लोग तो कुछ इस तरह से इसकी लेंथ जो है आप देखेंगे कि वो इंक्रीज होती जा रही है जब हम नीचे की तरफ पहुंच रहे हैं। एक पॉइंट का क्या ध्यान रखना है कि एक्स एक्सिस जो है उसकी वेलोसिटीज तो सेम है, वाई एक्सिस की वेलोसिटी पहले मैक्सिमम थी, फिर डिक्रीज होते हुए जीरो पर आई, फिर से इंक्रीज होना स्टार्ट हुई और लास्ट में आते आते वो फिर से मैक्सिमम हो जाएंगी। ओके, तो अब इसके लिए अगर मुझे velocity at any instant of time अगर मुझे निकालना है तो let us से कि मुझे ई बोल, कोई बोले कि भाई जब वो बी के ऊपर है उस इंस्टेंट ऑफ टाइम के ऊपर उसकी वेलोसिटी क्या रहने वाली है, तो आप मुझे ये बताइए, तो कैसे निकालेंगे हम लोग। तो लेट सबसे पहले हम लोग एक्स एक्सिस के मोशन की बात करते हैं और फिर वाई एक्सिस के मोशन की बात करते हैं। इनिशियल वेलोसिटी क्या है बच्चों, you cos theta, यहाँ पे क्या है u sine theta. Initial velocity x axis में u x is equal to u cos theta, u y is equal to u sine theta. Okay, acceleration की यदि मैं बात करूं तो एक्स एक्सिस में कोई भी चीज़ फोर्स नहीं लगा रही है तो a x is equal to zero है। वाई एक्सिस में ग्रेविटी फोर्स लगा रही है तो a x a y is equal to minus g है। अब आपको क्या करना है, velocity at any instant of time निकालना है ना, तो बहुत ईजी है। तो वेलोसिटी एट इंस्टेंट टी, अगर टी इंस्टेंट पे अगर मुझे दोनों की वेलोसिटीज अगर मैं निकालना चाहूँ एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में, तो v x is equal to u x plus a x t. Values को पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो v x is equal to u cos theta plus zero. तो आपको क्या समझ आया यहाँ पे, इससे हमें ये समझ आया कि एक्स एक्सिस की वेलोसिटी जो है वो टाइम के ऊपर डिपेंड ही नहीं कर रही उसका, क्योंकि ए एक्स के अंदर जीरो पुट करता हूं तो वो तो पूरे टर्म को ही गायब कर देती है। तो v x is equal to u cos theta, तो यानी कि जितनी उसकी इनिशियल स्पीड थी उतनी ही हर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे उसकी एक्स एक्सिस की स्पीड रहने वाली है। It is not going to change at all. क्यों? क्योंकि वेलोसिटी को चेंज करने के लिए एक एक्सेलरेशन चाहिए, एक फोर्स चाहिए, और एक्स एक्सिस में कोई फोर्स है ही नहीं, तो देयरफॉर एक्स एक्सिस की जो वेलोसिटी रहने वाली है it is going to remain the same at every instant of time. अब यदि हम बात करें वाई एक्सिस की तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यहां पर एक्सेलरेशन लग रही है, डिसेलरेशन लग रही है, तो उस केस में क्या होगा, तो v y is equal to u y plus a y t. तो v y is equal to u y की वैल्यू पुट कर देंगे हम लोग u sine theta minus g t. तो आप इसको देखें ध्यान से कि ये अलग अलग इंस्टेंट ऑफ टाइम पे कैसे जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे स्पीड उसकी घटती जा रही है। तो देखो सबसे पहले you sine theta था माइनस जी, जब मैं टी की वैल्यू वन पुट करता हूँ u sine theta minus g हो जाएगी, टी की वैल्यू टू पुट करता हूँ u sine theta minus two g हो जाएगी। तो देयरफॉर अलग अलग इंस्टेंट ऑफ टाइम पे इसकी स्पीड डिक्रीज होती जाएगी। एक पॉइंट ऐसा आएगा जब ये भी दोनों इक्वल हो जाएंगे तब जीरो, उसके बाद टाइम जैसे और भी मैं बढ़ाऊंगा तो नेगेटिव में स्पीड उसकी बढ़ने लग जाएगी। तो यानी कि पहले ऊपर की तरफ जो है उसकी स्पीड थी, अब नीचे की तरफ स्पीड हो गई उसकी। तो v y is equal to u sine theta minus g t, this is velocity at in the y axis at any instant of time. अब यदि कोई पूछे आपसे कि सर इसकी फाइनल टोटल वेलोसिटी क्या रहने वाली है, तो v is equal to under root v x का स्क्वायर प्लस वी वाई का स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू को पुट करें, आंसर निकल जाएगा। ओके, तो Under root u square cos square theta plus u sine theta minus g t का whole square. Okay, a minus b का whole square, a square plus b square minus two a b. Let us put this value. तो under root u square cos square theta plus u square sine square theta, a square हो गया ये, plus g square t square, ये बी स्क्वायर हो गया, minus two u sine theta into g t. Okay, तो ये आ गया आपके पास इक्वेशन। अब यू स्क्वायर इन दोनों में से कॉमन ले लो तो sine square theta plus cos square theta आ जाता है, and sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो यू स्क्वायर, इस इक्वेशन को अगर मैं सिंप्लीफाई करके आगे लिखना चाहूँ तो v must be equal to under root u square plus g square t square minus two u sine theta into g into t. तो this is the velocity at any instant of time जब आप एक प्रोजेक्टाइल को थ्रो करते हैं। अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग वेलोसिटी रहेगी, क्यों? क्योंकि वाई एक्सिस में जो टाइम की डिपेंडेंस है उसकी वजह से। ओके बच्चों, तो आई होप ये आपको Angular projectile motion क्लियर हो गया होगा। आपको कोई भी क्वेश्चन है आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। तो I will be very glad to answer you. Thank you very much.